नमस्कार, स्वागत है आपका Bharat Live में। मैं हूं आपके साथ विशाल यादव। राष्ट्रीय जनता दल के प्रमुख लालू प्रसाद यादव को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि दुमका ट्रेजरी मामले में उनकी आज सुनवाई होने वाली थी, लेकिन ये सुनवाई टल गई है। और क्यों सुनवाई टली है हम इसको बताएंगे। इससे पहले आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव इन दिनों एम्स में भर्ती हैं, एक गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं। उनका जो किडनी पच्चीस फीसदी ही काम कर रहा है। उनका इलाज के लिए दिल्ली में उनको भर्ती कराया गया है और इससे पहले वो रांची के रिम्स अस्पताल के पेइंग वार्ड में भर्ती थे। उनका क्रिटिकल स्थिति को देखते हुए दिल्ली के एम्स में भर्ती कराया गया, जिसके बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव गए थे और Bihar के जो तमाम जो राजद के नेता हैं उनका आना जाना लगा था और राबड़ी देवी वहां पे पहुंची थी बीते दिनों। और राबड़ी देवी अभी पटना में आ गई हैं और उनके पास मीसा भारती जो उनकी बड़ी बेटी हैं वो मौजूद हैं। वहीं आपको बता दें लालू प्रसाद यादव को लेकर के जो बड़ी खबर सामने आई है कि दुमका ट्रेजरी मामले में आज सुनवाई होने वाली थी, लेकिन CBI ने एक अड़ंगा लगा दिया है, जिसके बाद ये सुनवाई टल गई है। अब ये सुनवाई 16 अप्रैल को होना है। ये जमानत याचिका के लिए सुनवाई होनी थी, जिसमें कि CBI ने कहा है कि एक सप्ताह का मोहलत मांगा है हाईकोर्ट से। वहीं हाईकोर्ट ने CBI को कहा है कि तीन दिनों के भीतर हमें जवाब दें। वहीं अब कहा जा रहा है कि अब ये सुनवाई 16 अप्रैल को होगा। आपको बता दें कि इससे पहले लालू प्रसाद यादव ने झारखंड हाईकोर्ट में एक याचिका डाला था, जिसमें कहा गया था कि आज सजा जो है उनकी आधी हो पूरी हो गई है। उसके बाद उनको उनकी जो बीमारी है उनको देखते हुए, उनकी जो सजा आधी पूरी हो गई उनको देखते हुए, उम्र का लिहाज करते हुए उनको कहा जाए जमानत दे दिया जाए। उसके बाद हाईकोर्ट ने टिप्पणी किया था कि आपकी सजा अभी जो पूरी सजा थी उनमें आधी सजा पूरी नहीं हो, जिसमें कि एक महीना उन्नीस दिन बाकी है, जिसको लेकर के फिर से जब ये सजा आधी पूरी हो गई है आ, उसको लेकर के अब कहा जा रहा है कि याचिका दाखिल की गई, लेकिन CBI ने इसमें अड़ंगा डाल दिया है। वहीं आपको बता दिए जो याचिका उन्नीस फरवरी को झारखंड हाईकोर्ट में आ, डाली गई थी, लेकिन झारखंड हाईकोर्ट ने यह कहते हुए खारिज कर दी कि, कि इसके पीछे आधार यह दिया गया था कि लालू प्रसाद ने सजा की आधी अवधि पूरा नहीं की है, सजा में एक महीने उन्नीस दिन कम पड़ रहे थे। जिसके बाद लालू प्रसाद यादव की ओर से हाईकोर्ट में बुधवार को याचिका दाखिल की गई, जमानत याचिका, जिसकी सुनवाई आज हुई। आज एक बार फिर से CBI की ओर से इसमें अरंगा डाला गया और CBI ने एक सप्ताह का मोहलत मांगा है और साथ ही कहा एक सप्ताह के अंदर हम इसको लेकर के वक्त मांगा और कहा कि उसके बाद हम अपनी तरफ से जवाब देंगे, लेकिन CBI को तीन दिन के ही मोहलत दिया गया है। तीन दिनों के अंदर CBI को हाईकोर्ट में जवाब देना होगा। अब अगली सुनवाई 16 अप्रैल को है। आने वाले दिनों में देखना होगा कि क्या इस बार लालू प्रसाद यादव को की रिहाई होती है, क्या उनको झारखंड हाईकोर्ट की तरफ से सुनवाई होने के बाद उनको रिहाई किया जाता है, जमानत मिल जाता है कि बेसब्री से लालू के जो तमाम राजद के लोग, जो तमाम समर्थक इंतजार कर रहे हैं लालू प्रसाद यादव बाहर आए, क्योंकि उनकी जो स्थिति अभी नाजुक बनी हुई है, वो अस्वस्थ हैं। दिल्ली एम्स में उनका इलाज चल रहा है, वो डॉक्टर चाहते हैं, उनके डॉक्टर इलाज कर रहे हैं, लेकिन जो तमाम जो राजद के कार्यकर्ता हैं, समर्थक, वो चाहते हैं लालू प्रसाद यादव की रिहाई हो, जल्दी से हम सबों के बीच आए। आने वाले दिनों में दिलचस्प होगा देखना। 16 फरवरी, माफ कीजिएगा मुझे, 16 अप्रैल को वो दिन है जब झारखंड हाईकोर्ट में फिर से एक बार पेशी होनी है, यानी कि सुनवाई होगी। देखते हैं ना Bharat Live. और अगर आपने अभी तक हमारे Youtube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने अभी तक हमारे Facebook पेज को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।